काफी सारी चीजें ऐसी थी कि जो इस मूवी के अंदर हमें दिखानी चाहिए थी और इवन जो इस मूवी के अंदर दिखाया गया है उससे बहुत अच्छे से हमारे सामने दिखाना चाहिए था। तो आज की इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं Samrat Prithviraj Chauhan मूवी के बारे में। जो इस मूवी की जो लेंथ है वो तकरीबन दो घंटे पंद्रह या बीस मिनट के आसपास रखी गई है। और इस मूवी में जो मेन भूमिका में या फिर कहें कि Samrat Prithviraj Chauhan को जो प्ले किया गया है वो अक्षय कुमार जी के द्वारा प्ले किया गया है। और सबसे बड़ा जो ड्रॉबैक है, सबसे बड़ा जो नेगेटिव पॉइंट है इस मूवी का, मैं ये कहूंगा कि अक्षय कुमार जी के द्वारा Samrat Prithviraj Chauhan को प्ले करना, यार वो कहीं से भी नहीं, सिंगल एक परसेंट भी नहीं लग रहे हैं कि उन्होंने Samrat Prithviraj Chauhan को प्ले किया। यार वो फील ही नहीं हुआ जो फील होना चाहिए। तो जो वास्तव में हमें Samrat Prithviraj Chauhan जैसे हमने उनकी कहानी, जैसे हमने उनके किस्से सुने, जैसे उनको रिप्रेजेंट किया जाना चाहिए था, वो बिल्कुल भी नहीं किया जाता, जो सबसे ज्यादा मुझे बुरा लगता है। और इसके बाद जैसे चीजें हमें दिखाई गई हैं इसके अंदर, हाँ सोमनाथ जो मंदिर है उसको लेकर जो इसमें बात बोली गई है वो काफी अच्छी है, लेकिन जहां पर ग्यारह सौ इक्यानवे में इलेवन नाइंटी वन के अंदर तराइन क्षेत्र के अंदर, हरियाणा के तराइन क्षेत्र के अंदर जो तराइन युद्ध होता है मोहम्मद गोरी और Samrat Prithviraj Chauhan के बीच में, अब यहां पर जो मोहम्मद गोरी का जो एक पर्सपेक्टिव दिखाया गया है कि भैया वो आना ही नहीं चाहता था हिंदुस्तान, उसको तो मजबूर किया गया हिंदुस्तान लाने के लिए, क्योंकि जो गोरी का जो भाई है वो Samrat Prithviraj Chauhan के पास आ जाता है, शरण ले लेता है, और इसलिए जो मोहम्मद गोरी है वो विवश हो जाता है भारत आने के लिए, हिंदुस्तान आने के लिए, और यहां पर लड़ाई होती है। एक्चुअल में जो, जो मोहम्मद गोरी है, या फिर आप देखते हैं इन मुस्लिम आक्रांताओं को, ये भूखे नंगे लोग थे, इनके पास मतलब रोटी तक के खाने के लाले पड़े हुए थे। तो इनको दिखा भारत, एक जो हिंदुस्तान, जो एक सोने की चिड़िया, यहां पर जो बहुत एक अमीर देश इनको दिखता है। अब आप एक कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखना, चाहे आप ब्रिटिश की बात कर लो, चाहे आप इन मुस्लिम आक्रांताओं की बात कर लो, कि अगर आपका घर एक अच्छा खासा है, आप एक अच्छे परिवार से आते हैं, आपके घर में किसी भी चीज की कमी नहीं है, तो क्या आप कभी जाएंगे साथ वाले घर में चोरी करने या उनके सामने भीख मांगने? ऐसा कभी नहीं होगा, क्योंकि आपके घर में सब कुछ है। हाँ, लेकिन साथ वाले घर में अगर वो चीजें नहीं है, वो बहुत ज्यादा खराब हालत के अंदर है, फिर कहें कि वो बिक चुके हैं, लाले पड़ चुके हैं उनके खाने के, अब वो क्या करेंगे, वो चोरी करने आते हैं। सेम कॉन्सेप्ट होता है हमारे देश के ऊपर लगाइए, जो भारत, जो हिंदुस्तान, यार ये एक सोने की चिड़िया, यहां पर एक अमीर जो एक देश रहा है, हमेशा लोगों की नजर इसके ऊपर इसीलिए रही है कि यहां से जैसे लूट खसोस यहां से मचा के लेके चले जाएं। तो इन मुस्लिम आक्रांताओं का ये जो ब्रिटिश थे वो आए ही इसलिए थे क्योंकि ये देश अमीर है, अमीर था उस वक्त, और यहाँ पर लोगों को इस तरह अपनी तरफ आकर्षित किया, इसलिए ये लोग आए। अब मुस्लिम आक्रांताओं जो अपने भूखे नंगे देश में अपने जो लोग थे उनकी भूख मिटाने के लिए यहाँ से वो लूट खटोस, मतलब यहाँ से लूट कर लेके जाते थे खजाने को, तो जाकर वहां पर अपने लोगों को कुछ रोटी दाना कुछ खिला पाए, इसलिए वो आया करते थे यहाँ पर। लेकिन मोहम्मद गोरी को जैसे रिप्रेजेंट किया गया है, अरे यार उसकी सेना में सारे लुटेरे भरे हुए थे, सैनिक तो था ही नहीं। अब जो मोहम्मद गोरी पहले युद्ध के अंदर हारता है तो यहाँ पर ऐसे बड़े ही गौरव से उसको दिखाया गया है कि मुझे तो मार दो, मैं तो एक, एक वीर योद्धा की मौत मरना चाहता हूं। अरे भाई जो एक्चुअल जो चीज थी, अब ये जो मूवी आप देखते हैं ना कि दो किताबों के ऊपर पेश है, एक तो पृथ्वीराज रासो है और एक पृथ्वीराज विजय है। पृथ्वीराज रासो जो है आप इस मूवी के अंदर देखेंगे ना, Samrat Prithviraj Chauhan के जो राजकवि हैं चंद्रबरदई, उनके जो बेटे हैं झाला, शायद मैं उनका नाम स्किप ना कर रहा हूं तो, तो उनके द्वारा जो है पृथ्वीराज रासो लिखी गई थी, ऐसा कहा जाता है। मैंने भी वहीं से पढ़ा है, काफी सारे अलग अलग सोर्स हैं। देखिए अब अलग अलग चीजें आ जाती हैं, इसके ऊपर मतभेद हो जाते हैं क्योंकि ऐतिहासिक मूवी है, क्योंकि अब यहां पर बहुत सारे साक्ष्य हमें नहीं मिलते हैं तो इसके ऊपर मतभेद होने लग जाते हैं। कोई ग्यारह सौ पिचहत्तर में कहते हैं कि prithviraj chauhan जो वो गद्दी पर बैठते हैं, कोई ग्यारह सौ अठहत्तर इसके ऊपर लाते हैं, तो अलग अलग चीजें आती हैं हमारे सामने निकलकर। अब यहां पर जो यहाँ Samrat Prithviraj Chauhan के साथ जो गोरी का युद्ध होता है, तो गोरी जब पकड़ लिया जाता है तो उससे वो एक तरीके से यहां पर जैसे दिखाया गया है कि यार उसको तो एक वीर योद्धा की मौत चाहिए, वो बिल्कुल भी नहीं डरा है। एक्चुअल में आप पढ़ते हैं तो आपको देखने को मिलता है कि मोहम्मद गोरी ने गिड़गिड़ाया था, भीख मांगी थी उसने अपनी जान की कि मुझे बख्श दो, मैं मुझे अपने देश जाने दो। तो वहां पर Samrat Prithviraj Chauhan भले वो बहुत बहादुर, बहुत एक तरीके से तेज तरार शब्द बोधी, उनको बाण चलाने आते हैं और एक तरीके से वो दयालु भी बहुत थे, और उन्होंने इसलिए इस जो मोहम्मद गोरी है इसको जाने दिया था, लेकिन एक कसम के साथ कि भाई तुम जाओगे वापस नहीं आओगे। तो यहां पर ये सब चीजें इसके अंदर नहीं दिखाई जाती हैं। यहां ये दिखाना बहुत ज्यादा जरूरी था। मुझे लगा कि यार ये सब चीजें हमें देखने को मिलेंगी, लेकिन वो चीजें नहीं देखने को मिलती है। और कुछ आगे चल के यहाँ पर एक मैंने काफी जगह पढ़ा भी है इस मूवी के रिलीज होने के बाद, तो काफी जगह एक डिबेट भी है कि ग्यारह सौ बानवे के अंदर जो है वो पृथ्वीराज, Samrat Prithviraj Chauhan की मृत्यु हो जाती है और जो उनकी पत्नी है संयोगिता वो सती हो जाती है। और यहाँ पर इस मूवी के अंदर हमें देखने को मिलता है कि जो मोहम्मद गोरी है prithviraj chauhan को अपने साथ लेके चला जाता है गजनी यानी अफगानिस्तान में, और वहां पर उनकी आंखें निकलवा देता है। तो ये अलग अलग कहानी है। मैंने कहा ना कि ऐतिहासिक मूवी है, इतिहास के ऊपर काफी सारों के अलग अलग मतभेद हो सकते हैं। तो इसलिए एक एडवाइस मैं देना चाहूंगा कि आप जिंदगी में कुछ भी उखाड़ रहे हो तो अपने साथ एक राइटर जरूर बिठा लेना, ताकि वो आपकी सारी चीजें लिखता चले और आने वाले टाइम में जो पीढ़ी है उनको पता चले कि आपने क्या किया था। क्योंकि जो मुगल आए थे वो इस चीज को भांप चुके थे और इसलिए अपने साथ एक राइटर बिठा के रखते थे और वो उनका इतिहास वो लिखते रहते थे। तो यहाँ पर काफी सारे मतभेद हैं, लेकिन मैंने काफी जगह जो पढ़ा है वो यही देखने को मिला है कि जो मोहम्मद गोरी है दूसरे युद्ध के अंदर prithviraj chauhan को और उनके राजकवि चंद्रबरदाई को पकड़कर अपने साथ गजनी ले जाता है। अब यहाँ पर शब्द भेदी बाण का भी बहुत कम एक जिक्र किया गया है, लेकिन उसे करना चाहिए था, उसको एक अलग वे से रिप्रेजेंट किया गया। खैर उससे तो कोई आपत्ति नहीं है, उन्होंने अलग वे से रिप्रेजेंट किया। और शब्द भेदी बाण जो हमारे देश के अंदर मैंने कहा था पिछली वीडियो में अंदर कहा था कि जो यहाँ पर त्रेता युग के अंदर महाराजा दशरथ जी को शब्द भेदी बाण चलाना आता था, द्वापर युग के अंदर भील को जो है वो शब्द भेदी बाण चलाना आता था, और कलयुग के अंदर Samrat Prithviraj Chauhan को शब्द भेदी बाण चलाने आता था। तो ये जो चीजें हैं वो काफी ज्यादा अच्छी लगती है अगर शब्द भेदी बाण का सही से वो रिप्रेजेंट करते। खैर इससे मुझे कोई आपत्ति भी नहीं है जैसे रिप्रेजेंट किया गया। और लास्ट का जो सीन है जो इस मूवी में हमें देखने को मिला है उसमें मुझे कुछ अलग एक्सपेक्टेशन थी, क्योंकि वहां पर जैसे एक अलग परीक्षा ली जाती है Samrat Prithviraj Chauhan की कि उनको शब्द भेदी बाण चलाने आते हैं और जो मोहम्मद गोरी है वो ये देखना चाहता था कि उनको उनका जो कौशल है वो उसको वो परखना चाहता था। वहां पर चंद्रबरदाई जिस तरीके से एक कविता बनाते हैं और वो एक जो वहां पर बोला जाता है मत चूके चौहान, और एक जो कविता वहां पर बोली जाती है, मुझे उम्मीद थी कि यार वो बोली जाएगी, लेकिन वो नहीं बोली जाती है। लेकिन वास्तव में जो लास्ट वाला सीन है वो काफी अच्छा लगा मुझे। लेकिन बहुत सारी चीजें ऐसी थी कि जो इसके अंदर दिखानी बहुत कंपलसरी थी, वो चीजें नहीं दिखाई जाती। और जो मोहम्मद गोरी का जिस तरीके से इसके अंदर स्टैंड दिखाया गया वो मुझे बहुत ज्यादा गलत लगा, क्योंकि एक लुटेरे को ऐसे चौड़ा होते हुए दिखाना यार मुझे कहीं से भी वो सही नहीं लगता है। आ, सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट तो मैंने इस मूवी का यही कहा कि जब अक्षय कुमार जी का लगा वो बिल्कुल भी कहीं से prithviraj chauhan की भूमिका में जच नहीं रहे हैं। फिर उसके बाद जो स्टोरी, जो इसमें स्टोरी का जो ऐतिहासिक पर्सपेक्टिव से बात करूं, जो चीजें इसके अंदर सही ढंग से रिप्रेजेंट करनी चाहिए थी वो इसके अंदर नहीं की जाती हैं। गाने इसके अंदर रखे गए हैं वो इतने अच्छे नहीं लगे मुझे। वीएफएक्स कहीं कहीं अच्छे हैं लेकिन कुछ मजा नहीं आया उसके अंदर। फाइटिंग के लिए मुझे जाना था, मुझे लगा कि इसके अंदर फाइटिंग सीक्वेंस काफी अच्छे होंगे, जो फाइट होगी वो काफी अच्छे से दिखाई जाएगी, लेकिन वो बिल्कुल ही चीप है और ना के बराबर इसके अंदर फाइटिंग है, उसमें भी मजा नहीं आते। तो मैं तो ये कहूंगा कि इस मूवी को आप वन टाइम कंसिडर कर सकते हो। तो मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूंगा फाइव आउट ऑफ टेन। अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को मूवी कैसी लगी। हालांकि इस मूवी के अंदर मैंने स्पॉइलर दिए हैं, लेकिन वो इसलिए क्योंकि कुछ चीजों के ऊपर मुझे बात करनी थी, इसलिए स्पॉइलर इसके अंदर आ गए। तो स्टार्टिंग में टाइटल में आपने वार्निंग पढ़ ली होगी। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।